हेलो दोफ्तों मेरा नाम है संदीप एंड स्वागत है आपका हमारे चैनल रिबारी मोबाईल सुलूशन में दोफ्तों आज मैं आप लोगों को बाटफाब के कुछ ऐसे फीचर के बारे में बताऊंगा जिनको आप लोग हो फक्ता है जानते तो होंगे पर उसका सही तरीके से यूज आप लोग जानने की कोशिश नहीं किये हैं दोफ्तों यकीन मानिए वीडियो में आपको काफी कुछ फीखने को मिलेगा तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजे दोफ्तों पर लिजे चानल को भी सब्सक्राइब कर लिजे फात्मे घंटा कोभी दवा लीजिएगा पहले फीचर के लिए आप लोगों को सबसे पहले चले जाना अपने सेटिंग में इसके वाद आप लोगों को चले जाना है प्राइबिसी मेये आप लोगों को यहाँ पर पहला फीचर मिल जाएगा Read Receipt का अगर आप लोग इसको on कर देते हैं तो आप लोग किसी का भी बाटफाप स्टेटस देखिए किसी का भी SMS देखिए सामने वाले को पता नहीं चलेगा कि आपने उसका इस्टेटस या फिर SMS देखा है दूफरा फीचर आप लोगों को जश्ट नीचे मिल जाता है Disappearing Message का इसका मतलब है निराफा जनक फंदेश आप लोग अगर इसको on कर देंगे तो आपके बाटफाप में निराफा जनक Message आना बंद हो जाएंगे तीफरी सेटिंग आप लोगों को जश्ट नीचे मिल जाती है Blocked Contact आप लोग बाटफाप में जिसको भी ब्लॉक करके रखेंगे वो यहाँ पे सो करेंगे आप लोग यहाँ से Unblock भी कर सकते हो बात करें चौथे फीचर की तो आप लोगों को मिल जाता है Just नीचे Fingerprint Lock अगर आपके Mobile में Apps Lock करने का सिस्टम नहीं है तो आप लोग यहाँ से Fingerprint अपने बाटफाप पे लगा सकते हो फिंगर पिंट लाग दोस्तों बात की जाए अगले फीचर की तो उसके लिए आप लोगों को चले जाना है अपनी बाटफाप की सेटिंग में और उसके बाद आप लोगों को चले जाना है Second Number Chat पे सबसे उपर आप लोगों को मिल जाता है डिस्पले का फीचर आप लोग थिंफ पर क्लिक करके अपने बाटफाप पर डार्क मोड अपलाई कर फकते हैं लगा सकते हैं बाल पेपर पर क्लिक करके आप लोग अपनी चैट में बाल पेपर उगएरा लगा सकते हैं आप लोगों को bright के वाल पेपर कुछ इस तरह से heavy-heavy वाल पेपर मिल जाते हैं dark के आप लोगों को कुछ इस तरह से मिल जाते हैं आप लोग चाहो तो अपने my photo जिसे भी जाके अपना जो चाहे मनपसंद photo अपने बाटफाप चैट पे लगा सकते हो ठीक बात की जाए अगले फीचर की तो आप लोगों को just नीचे मिल जाता है media bilisability का फीचर अगर आप लोग इसको off कर देंगे तो आपके बाटफाप में जो भी photo, video, idea आएगी आपके gallery में show नहीं करेगी गैलरी में आपके नहीं दिखेगी अगर आप लोग इसको off कर देंगे तो बात की जाए दोस्तों अगले फीचर की तो उसके लिए आप लोगों को चले जाना है अपने बाटफाप की setting में and इसके बाद आप लोगों को चले जाना है storage and data पे यहाँ पे आप लोगों को when using mobile data का फीचर मिल जाता है जब आप लोग इस पर click करोगे तो आपको चार आपसन देखने को मिल जाएंगे photo, audio, video, document यहाँ पे क्या होता है कि जैसे कोई photo गयरा, video गयरा हमारे WhatsApp में भेजता है automatically download हो जाता है जिसके चलते हमारा data बहुत जल्दी खतम हो जाता है तो आप लोग यहाँ से untick कर दोगे तो आपकी ओ फाइल download नहीं होगी automatic जब आप लोग करेंगे तभी होगी जैसे मैं अभी photo को select किया हूँ तो अगर मेरे बाठाप पे कोई photo भेजेगा तो वह automatic download हो जाएगी बट आइडियो वीडियो डांकुमेंट इनको मैं untick किया हूँ तो यह सब automatic download नहीं होगी तो आप लोगों को अपने हिसाब से sit कर लेना है ठेक दोस्तों यही सब थे बाठाप के कुछ most important feature जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए दोस्तों अगर आप लोगों को इस वीडियो से कुछ भी जानने सीखने को मिला तो प्लीज आप लोग इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा थेंक्यू सो मच